अब यहाँ पर आप देखे रास्ता बंद हो चुका है यह था वो एरिया घुटते का पीछे जाने का रास्ता देखें पूरा अंधेरा है दूर-दूर कुछ नहीं दिख रहा और यहाँ पर रास्त ब्लॉक हो चुका है अब यह हमारे पास एक टॉर्च से एक पानी की बॉटल है और कुछ नहीं और साथ में मैं और आमिर भाई आइटिंग यह लाइफ का सबसे टफ सिच्वेशन होगा और एक टफ डिसीजन मुझे लेना होगा मतलब जरा साभी अगर मैं उपर उठा तो खरोचे जो है न पत्थर की वो मेरे पूरे सरीर बदन प केव जिसको अब मैं आपको दिखाने के लिए जा रहा हूं से यह लोग भी ना फार्सी में नमक को नमक ही बोलते हैं और इसकी जो लंबाई है ना गुफे की वह है 6.58 किलो मेटर गाइस हां आप बिलीब नहीं करोगे अब अंदर गुफे में भी सायद काफी चैलेंज आन गीला करने की कोशिज कर रहा हूं ताकि थोड़ा सा जो डिहाइडरेशन ना वह ज्यादा फील ना हूं तो भाई पाइक पे हम बैठ चुके आप देखिए और आम इस बाइक गारी चला रहे है और जो रास्ता है ना उस पे जा रहे है अब यह सारा जितना पहाड आपको द साइट जिसका कोड़ जी 07 किस्म आइलेंड युनिसको ग्लोबल जियो पार्क में यह लिस्ट किया गया है इन दिस जियो साइट द वर्ल्ड रिकॉर्ड नमकदान केव एक जिस दुनिया का सबसे लॉंगेस्ट यह सॉल्ट केव है आप देख सकते हो द वर्ल्ड लॉंगे सिर्फ आपको धेर दिख रहा होगा आपको दिख रहा होगा कि मिट्टी है बट यह पूरा नमक का धेर है यूँआ टो तो तो गाइज यह रहा दुनिया का सबसे लॉंगेस्ट सॉल्ट केव यानि नमक का गुफा और उसका सबसे ग्रेंड दर्वाजा आपको अभी भी य सिर्फ और सिर्फ नमक नमक का धेर यह आप देखिए तो हम टॉर्च लेकि यहां पर आये हुए हैं और थोड़ा सा जीपीएस वेगर है किन केस कोई प्रॉब्लम होई तो हमें यह आइडिया चल सके तो देखता हूं भाई I think कितनी देर तक मेरा यह गोप्रो चल पाएगा क्योंकि इतनी ज्यादा हीट है न हम ज्यादा यहां पर रुक नहीं सकते हैं फिर भी मैं रिकॉर्ड करने के कोशिच करके आपको दिखाता हूं अब यह देखिए यह पूरा नमक का सिल्ली है यह सारा नमक है मतलब सिर्फ और सिर्फ नमक कितने सालों पुराना यह होगा आ देखो ओमाइगा इस इस विकाज़ा अप सुल्फर यह इस इस बिकाज आफ आइरान इस बिकाज़ा यह तोड़ा सा डर लग रहा है यह अब अंदर जाने में आप देख सकते हो इतना बड़ा पहाड मतलब बाहर से मैंने आपको दिखा यह कैसे दिख रहा था और अंदर आने पर आइधिंग जितना अंदर आप इसके जा सकते हैं आप जा सकते हैं बट मैं तो कोसिस करूंगा कि थोड़ी देर ही जाओं ज्यादा इसके अंदर मैं आपको लेके नहीं जाने वाला हूं क्योंकि थोड़ा समझे डर भी लग रहा है क्योंकि हमारे साथ सिर्फ मैं और आमिर भाई है गाइड कोई आया नहीं है नीचे से भी यह देखे पानी इसमें पड़ा हुआ है इन सब एरियास में आप देख सकते हो और यह पूरा नमक है यह आप देखो सॉल्ट भाई यह देखो सिर्फ नमक ओनली नमक ओ मैं गॉट काफी जोकिम भरा यह काम है बढ़ रहे हैं अभी देखें दीरे दीरे सर्फेस पूरा अंधेरा हो चुका यहां पर और अभी आपक्षली ने ऊपर से पानी की बूंदे यानि यह नमक पिघल पिघल के हमारे उपर गिर रहा है नमक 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 सलफर आयरन सब कुछ इस जगह पर भरा पड़ा हुआ है तो आप सोचिए दुनिया का सबसे लॉंगेस्ट नमक का के हो यहां पर मौजू देखान में अब यहां से अगर इस पूरे नमक को अगर भाई प्रोसेस किया जाएगा तो आई तिंग पूरी दुनिया में कितनी लोगों को सप्लाई किया सकता इसी सब अंदर लगाई है मत इakah तरह का कि तरह पूरा स्टोन अलग अलग फं में यहां पर लगा हुआ है oh my god दो नो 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 इस पोसिबल दो प्रोडोल ए को भाई व माई गाण गाईज यह देखिये अभी यह आमिर भाई बोल रहे हैं कि अब यहाँ पर आप देखे रास्ता बंद हो चुका है यह था वह एरिया का अब यह को पहला हिस्सा यहाँ पर बंद है अब इसके नीचे अगर आपको जाना है तो सिर्फ एक ही रास्ता है वह यह इस तरह से झाने नेके जमीन के निचे आपको पूरा लेट के लिटर्ललिललिए के धर जाना होगा करीब I think 4 meter I will first No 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 how many Go behind me how many how far About four meters crop 4 meters No no don't go it's scary You should go I go एक तस बोलब तो को सब्सकित wa जो। जा क्योंग सब्सक्राइस, कमेऴड़ा है? जासे विंहे सेसे कमरा है जाक्स्क्त कर ज हमेड़े हैं थी तो मेरे technology में मीरे h комнаs марॷ भी कि अपने रार्स देहिए ऑपस चुलr हम माले के ल dóndeल में नंइ भी I think ये life का सबसे tough situation होगा और एक tough decision मुझे लेना होगा या तो मैं पीछे जाऊं या तो 4 मीटर तक इस तरह से आप देख सकते हो आप देखे, फस सकते हैं, आप खुद देखो मतलब जरा साभी अगर मैं उपर उठा तो खरोचे जो है न पत्थर की वो मेरे पूरे सरीर बदन पे लग जाएंगी आपको मैं दिखाने कोशिद करता हूँ भाई, कैमरा भीग रहा आप ये देखे, इस तरह से नीचे लेट के मुझे 4 मीटर तक जाना होगा और तब जाके, मुझे तो नहीं पता आमिर भाई बोल रहे हैं कि साइद अंदर आगे 4 मीटर जाने के बाद काफी बड़ा स्पेस मिल जाएगा कि आप थोड़ा सा उठके और खड़े होके बाकी जगह पे एक्स्प्लोड कर सकते हो अभी भी मैं डाउट में हूँ यार, आप देखे मैं कैमरा को पूरा जमीन में नीचे लिटा के रिपार्ड करने की कोशिस कर रहा हूँ ताकि आप लोग देख सको आप ये देखे, पूरा ही नमक की सिल्ली यहां पे भरी तो यार गाईज, अंदर में में जो हिस्सा था वहां पे आपको लेके नहीं गया क्योंकि काफी जादा यार डरावना था और I think कैमरे के साथ और इतना रिस्क लेके अंदर जाना सही नहीं है हमारे पास गाइड भी क्योंकि कोई नहीं था यहां पे नमक और सल्फर की माईनी हुआ करती थी और वो आप यहां पे देख भी सकते हो तो हर जगह जैसे मैंने आपको दिखाया सर्फेस तो आपको यहां पे आईरन सल्फर नमक यह सारा कुछ भाई दिख जाएगा और यह जो किस्म आईलेंड है ना यहां से आक्चुली देखा जाए तो वेसल्स जो है चाइना इंडिया और अफ्रीका में आते जाते हैं ऐसा लोग बोलते हैं और यहां से 180 किलोमेटर अगर यह वाटर बॉडी जो पर्शन गल्फ का है क्रॉस करके आप दूसरे हिस्से मे जाएंगे तो आप पहुत जाएंगे जो UAE, United Arab Emirates का राशित पोर्ट है ना वहां पर इतना पास है यह पूरा एरिया किस्माई लैंड बजाज की अपनी पलसर तो यह है बजाज की 135 CC वाली LS जो हमारे पास है आमिल भाई गाड़ी चला रहे है यह है इस किश्म आइलेंड का मैंग्रोव फॉरेस्ट हारा मैंग्रोव फॉरेस्ट जंगल इसको बलाता है तो यह आप देख सकते हो तो यह एक्चली मैं तबल एरिया में पहुंचा हूँ इस किश्म आइलेंड के जो की काफी पॉपलर है अपने इस तरह के जंगल के लिए के हारा मैंग्रोव फॉरेस्ट जो है यह काफी प्रोटेक्टेड एरिया है और दुनिया के 1.5% बर्ड की पॉपुलेशन और इरान कंट्री की 25% बर्ड की जो पॉपुलेशन है वो यह देखें चोटी-चोटी बोटे हैं तो लोग यहां पे पिकनिक वेगेरा मनाने के लिए लोग बोटिंग करते हैं यहां से अगर आपको बोटिंग करनी है तो इस तरह की जो जटी है चोटी-चोटी यह स्पीड बोट में बैठके पूरे मैंग्रोव फॉरेस्ट में जा बोट का कॉंसेट है ना कुछ वैसा ही यह लोग टूरिजम डवलब करनी की कोसिस कर रहे हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट के बारे में लिखा हुआ है आप देख लिए कौन-कौन सी पेड़ हैं यहां पे किस तरह की बर्स पाई जाती है कौन-कौन से स्पीसीज हैं यह सारा मच अचली कौन सा पाई जाता है यह देख लिए लार्ज प्रिडिटर फिश यहां पे है और फिश का नाम भी अलग-अलग है लोग बोटे वेगरे यहां पे बना रहे हैं और बाई काफी अच्छा डिजाइन कर रहा है तो मतलब काफी क्लासी है तो यहां पे एक्शली संड ड लिख राओ और पक्छियां यहां पे मैंने आपको था ना कि बर्स वाचिंग वेगरे की यहां पे काफी लोग आते हैं कोई भी पासपोर्ट होल्डर दुनिया के किसी भी कंट्री से बेलॉंग करता हो वो 30 दिन के लिए कुछ सोर्स बोलते हैं 14 दिन और कुछ सोर्स बोलत कि आपके पासपोर्ट पे लास्ट के 12 महिने से जो इसराइल कंट्री है जो कि इरान कंट्री का दूसमें मुला आता है उनका स्टैंपिंग आपके पासपोर्ट पे नहीं होना चाहिए सलाम व्ड़िया आप तो हिंदी बूल रहे हैं आप कहां से है इसने अदर कर नागैं ये हिंदूस्तान से है हिंडिया से थे माजा ये माशाएलला क्या वाधा तो आप इरान से हैं एरान में किस प्रोविंस हैं आप अम बंदर भेंगे बंदर लेंगे मैं बंदर कॉंग अभी मैं बंदर कॉंग की जा रहा हूं पाकिस्तन कितने साल रहे हैं पाकिस्तन कहां पे कराची अच्छ यह सब गय हुए करते हैं आप बोट बनाते हैं पार्पंटर वाला पूरा काम तो अभी अप हूते हैं सकाय ंपाले से रहीर अजैन देहां कर दो आते हैं किसी यह चाहएं यहां कि तो झाहिए आधा है सिक्रिट बता दे रहे हैं बस बढ़ियां मैं मैं टूरिस हूं यूटूबर व्लॉगर फिर देखेंगे तुमारा यूटूब मैं आपको दूंगा मैं अंदर आ जाओं अंदर ओके ओके तयार भाई ये बाइसा मिले भाई ने नाम नहीं बता है इस्माइल अरे हमिशा हसी तब ही तो इस्माइल ब्रदर यूर नेम मुहमद आप भी हिंदी बोल लेते हैं थोड़ा आप नहीं बूल पाते आप सीखे ना गुरू से सीखे गुरू है लोग पूरा रात दी में इंदिया का फेल पिचर देखते हैं लेकर सीखते नहीं है समझ आता है लेकर बोल नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं तो यार गाइस मुझे आपको यह बताना था अक्चुली न इस पूरे किस्म आइलेंड का जो इकोनॉमिक कॉंट्रिबूशन है न वो है यार मेंली अगर आप दिखा जाए तो फिशिंग फिशिंग इंडस्ट्री इसके साथ है इंपोर्ट यहां पर उखते हैं इसके अलावा जो सबसे में काम है वो है बोट का काम मुझे अभी यह भी पता चला कि यहां पर इस तरह से बोट बनाने की काफी बड़ी बड़ी फैक्टरियां है खासकर वूड़न वोट आप यह देख सकते हो फ्लोटिंग विलेज लिखा हुआ है त यहां पर कई डेसारी फैक्टरियां हैं जो लकडी की जहाजे नावे बनाते हैं और यह भी एक कहीं न कहीं इकोनॉमी का कॉंट्रिबुशन है यहां पर रहने वाले लोगों के लिए तो वो सारे जो इस विलेज में लोग हैं वो इस तरह के नाव को बनाने में मदद करते ह और यहां से कई ऐसे लोग जो पाकिस्तान बांगलादेस और इंडिया इन सब कंट्रीज से आके यहां पे भाई बोट बनवाते हैं और फिर यहां से वो सेल करते हुए इन सब कंट्रीज में जाता है यह भी भाई काफी इंटरस्टिंग मुझे पता चला अब आप यह देखे यह काफी यूनिक बोट है और यह पूरा केबिन उन्होंने तयार कर दिया हुआ है साथ बजने वाला है और साथ बजे सूरज भगवान अल्मोस नीचे जाते हुए और मैं आप सबको एक जाहाज से बोट से आपको यह नजारा दिखा रहा हूं तो यह है गाईस पूरा इस किस्म आइलेंड का हारा मैंग्रो फॉरेस्ट यानि जंगल एरिया कितना बड़ा है आप खुद देखिए काफी ज्यादा बड़ा है भाई ओ माई गॉट तो यहाँ पे यह कुछ इस तरह से सोविनियर के दुकाने हैं आप देख सकते हो तो अभी इसको इन्होंने इको अगर है सलाम ब्रुदर तो अगर आपको यह देखे सारी यहां की अलग-अलग फीशेस हैं तो यह वाली काफी डिंजरेस फिश होती है भाई ओके काका सलाम ओके बेबी टू भाई काका मुझे बेबी बुला रहे हैं 2005 में इरान कंट्री का second largest earthquake आया हुआ था उस टाइम पे लेटर दूर बट इस आइलेंड पे भी काफी इंपक्ट हुआ था और इंपक्ट इतना था कि 13 से ज्यादा गाउं यहां पे डिस्ट्रॉय हो चुके थे और काफी लोगों के जान गई थी पोर्चिगीज के जो यहां पे कीले वगएर हुआ करते थे वह भी डिस्ट्रॉय ह यहां पर मॉस्क वेगर भी है तो यहां पर इस तरफ मैं आपको दिखा देता हूं इंडियन समोसा यह इंडियन समोसा वैसे तो इरानी समोसा है हेसे समोसा होता है अलो की स्टफिंग से जाना पाइस आफ एकैसी अगर आपको खाना था कि यहां पर आइटिंग एश एश ऑश हाली थे रूली पाइस वेजी टेज वेजी टेरियन बिजी नॉट बडेंश मेना इसमें नूडल से चोला भी है सबजीयां है लेंटिल है दा नॉन विजिटेरियन वाला भी है इसके बाज तो साम के टाइम पे कि यहां इरान में नोटिक की ना यार कि यहां के लोग ना आइ तिंग घर पे रोटी वेगर बनाते नहीं है बाहर से कोई नान जो होता है इनका बड़ा पराठा टाइप का वो लेके आएंगे घर में या त फिर स्ब काएंगे चे तो यह देखें यह समोसा अपना और यह है लोकल आश मैं राष eu को कचालू बोलते हैं जैसे हमारे आम लोग कचालू दं बोलते हैं तो यह लोग भी कचालू बोलते हैं गश्चा बट अच्छा है आट समुसा अच्छा है बहुत अच्छा है रात के साड़े बच चुके हैं और मैं केस्माइलेंड को एक्स्पोर करने के बाद बंदर पोल से बंदर एक हामिर आया हूं और actually मुझे यार अब बंदर अबास को छोड़ के जाना है एक दूसरे प्लेस पे जहाँ पे मुझे एक लोकल सामनी ने निवाइट किया हुआ तो बंदर एक हामीर मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि यहां से प्लेस में मुझे जाना है उसको बोलते हैं बंदर एक कॉंग यहां पे यार यह कोस्टल रूट है तो इस वज़े से हर जगह पे बंदर लगा हुआ है यानि हर सो किलो मीटर पे पचास किलो मीटर पे एक शहर है जिसको बंदर और आगे ई और उसके आगे कुछने कुछ नाम लगा हुआ है उतनी गाड़ी है और यह कोई सूपर इन्वाइट क्या हुआ है तो देखते हैं अभी तो काफी रात हो गए 8 बत चुका है मुझे नहीं लग रहा है कि कोई गाड़ी मिलेगी तो आमीर भाई जो मेरे होस्ट है वो जाके दुकान वाले से बूच रहे है कि सायथ कोई गाड़ी अगर यहां से डारेक जाए तो अल्मोंस 10 बत चुके हैं और मैं थायार बंदर एक आमीर में और बंदर में ऑंर खामीर के घड़ा था और खाड़ जो मेरे दोस्त हें ना वो मुझे मेर इसाम पर करणा पड़ा मुझे और जब कर रहा तहा तो यह दोनों भाई ऑबेद भाई और ना भाई य critic यह है गाड़ी और यह लोग सीराज जा रहा है भाई यू गोइंग सीराज जा रहा है मैंने सिर्फ इनको ऐसे हाथ दिया तुरंत इन्हों ने गाड़ी रोकी मेरे लिए और भाई लोगों ने आप सचो कि इतनी स्पीड मेलाके आधे घंटे कंदर अल्मोस्ट सो किलोमेटर असी से नभए किलोमेटर की नोने मुझे लिए दे दी और फाइनली मेरे होस्ट के लोकेशन तक नोन रॉप किया तरह ब्रदर मामनून थैंक यू सो मच फ्राम या था पर हल्पिं ने तो रॉप लॉप ने रॉप में रॉप यह इंशा आला यू कं इंडिया हिंडूस्ता आप तो मीटियों अगें थैंक यू सो मच थैंक यू सब्सक्राइब कर दिया अब मैं यार आप सोचिए कि फानली गाइस मैं पाउच चुका हूं बंदर ए कौंग तो अपने दोस्तों होस्टों मिलाता हूँ और रात में भी वाई कि यहां पर तो काफी जहल पहल नजर आ रही है तो आई तिंग यह है इस बंदर ए कौंग का में सिटी सेंटर स्क्वाइर राउंड एबाउट